स्वतंत्र और आजाद पत्रिकारिता का समर्थन कीजिए, सच में मेरा साथी बनिये, बहुत आसान है दोस्तों, इस जॉइन बटन को दबाईए और आपके सामने आएंगी ये तीन विकल्प, इन में से एक चुनिये, और सच के इस सफर में मेरा साथी बनिये 14 फरवरी 2019 को कौन भूल सकता है, पुलवामा के अंदर हमारे 40 जवान शहीद हो गए थे, जब 300 किलोग्राम RDX से लदी एक गाड़ी, हमारे जवानों के काफिलों को हमला करती है, और उसमें 40 जवान शहीद हो जाते है, आज भी देश के प्रधान मंत्री ने कई सवालों की एक सिलती, एक गाड़ी कैसे पहुंच जाती है हमारे जवानों की काफिले की तरफ, सवाल नमबर दो, इस हमले से पहले, एक नहीं दो नहीं, बलकि इस खबर के मताविक जो इस वक आपके स्क्रीन्स पर है, करीब 11 बार इंटेलिजिंस वानिंग्स आई थी, यानि कि ये ख वक्त सरकार जमू कश्मीर में केंदर की भाजपा सरकार की थी, सवाल ये कि जवाब दही तो भाजपा की बनती है ना, तो इसी से जुड़ा है मेरा अगला सवाल, भारती जनता पार्टी इस मुद्दे को लेकर चुनावों में वोट क्यों मांग रही थी, आपको याद है, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने चुनाव आयोक के दिशा निर्देशों की पूरी तरह से धज्या उड़ाते हुए, जनता से ये कहे डाला था, कि क्या आपका पहला वोट पुलवामा के लिए मिल सकता है, याद है कि भूल गए, सुनिए उन्होंने क्या कहा था, और आज भी, आज भी क्या है, आज भी प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी उन्हें अपनी श्रधानचली दे रहे हैं, उन बुन्यादी सवालों का बगैर जवाब दिये, उनकी श्रधानचली आपके स्क्रीन्स पर, बिलकुल, उनकी शहादत हम सब के लिए प्रेणा है, मगर उनके परिवार, ये नहीं भूल पाए हैं, प्रधान मंत्री महोता है, कि कई जवानों की सिर्फ एक हड़ी उनके घर पहुँची थी, आज भी कई मुद्दों को लेकर उनके किसी सवाल का जवाब नहीं दिया गया है, इस मुद्दे को लेकर राहुल गांधी ने करारा हमला बोला है, क्या बोल रहे हैं वो, पुलवामा के शहीदों को हम कभी नहीं भूला सकते, उनका भाँ उनके परिवारों का बलिदान बेकार नहीं जाएगा, हम जवाब लेके रहेंगे जैहिंद, इस देश में सवाल पूछना आज की तारीख में कुना हो गया है, इस देश में सवाल पूछना देशद्रो हो गया है, अगर आज विपक्ष के नेता इस मुद्दे को लेकर सवाल करते हैं, तो भारती जनता पार्टी के नेता उन पर निजी हमला बोलना शुरू कर देते है जैसे की ये महाश है हेमंत बिस्वर्मा जिन्हों ने ये तक कह दिया कि क्या हम राहुल गांधी से इस सवाल पूछें कि वो राजीव गांधी के बेटे थे या नहीं है या उसका क्या प्रमान है हेमंत बिश्वर्मा ने सिर्फ राहूल गांधी पर हमला नहीं बोला हेमंत बिश्वर्मा ने ये अशलील हमला सोनिया गांधी पर किया है कॉंग्रिस की बुजरुग नेता एक लोगतंत्र के अंदर सवाल लाजमी है सवाल लोकतंत्र का डीफॉल्ट सेटिंग होता है डीफॉल्ट सेटिंग समझते हैं आप यानि कि कुछ चीजों का हिस्सा शुरू से ही वो होता है जिसके साथ किसी तरह की कोई कॉम्प्रमाईज कोई समझोता नहीं हो सकता मगर पिछले साथ सालों में हुआ क्या है दोस्तों पिछले साथ सालों में यही हुआ है कि अगर आप ऐसे समवेधनशील मुद्दों पर सवाल करते हैं तो आपके बारे में कहा जाता है कि आप पाकिस्तान के हाथों की कटपुतली हैं मैं आपको बतलाना चाहता हूँ जब 2019 को पुलवामा हमला हुआ था तब यही कुछ सवाल मैंने केंदर की भाचपा सरकार से पूछे थे सवाल नमबर एक बार बार इंटेलिजन्स वार्निंग आ रही थी सरकार ने उस पर आक्शन क्यों ने लिया सवाल नमबर दो उस वक्त की सेना प्रमुक जो थे जनरल बिपन रावत उनसे पत्रकारों ने पारलिमेंट में पूछा था सर इस तरह की खबरें आ रही थी कि इस तरह का बड़ा हमला हो सकता है तो उन्होंने बगएर सवाल का जवाब दिये आगे ये कहकर वो निकल गए कि हम तयार हैं इसके लिए यही नहीं स्थानिय पुलीस को ये चेतावनी दी गई थी कि ऐसा कोई हमला हो सकता है मगर कोई आक्शन नहीं लिया गया मेरा सिर्फ गुना ये था दोस्तों कि मैंने ये सवाल पूछे थे जो कि लोकतंत्र का एक हिस्सा है नमबर एक लोकतंत्र का डिफॉल्ट सेटिंग नमबर दो हर पत्रकार का फर्ज होना चाहिए नतीजा मेरे टेलिफोन नमबर को भारती जनता पार्टी के प्रचार तंत्र ने सार्वजनिक कर दिया बड़े पैमाने पर भेला दिया गया ये कहकर कि ये देश का घद्दार है करीब साट घंटे तक मेरा टेलिफोन बचता रहा जो लोग मुझे कॉल करके गालियां दे रहे थे उनको ये भी नहीं पता था कि मैं कौन हूं उन्हें बस ये समझा दिया गया था कि ये देश का घद्दार है अधिकतर लोगों को नहीं पता था दोस्तों इससे पता चलता है कि जो लोग सवाल करते हैं उनसे भाजपा के प्रचार तंत्र को कितनी आलर्जी है मगर भाजपा प्रचार तंत्र के जो ये पांडे, शर्मा, चत्रुवेदी जो भी हैं ये लोग तुम्हें समझना होगा कि अभिसार शर्मा सवाल करने से पीछे कभी नहीं हटने वाला तीन साल गुजर चुके हैं वो सवाल अभी भी वहीं बने हुए है उन सवालों के जवाब अब तक नहीं दिये गए हैं उल्टा कुछ दिनों पहले एक वीडियो सामने उभर कर आया था जिसमें ऐसी एक गाड़ी के अंदर कुछ जवान बैठे थे और वो ये शिकायत कर रहे थे कि हम लोग एक बहुत ही सेंसिटिव इलाके से गुजर रहे हैं हमारे आसपास नकसली हैं मगर हमें किसी तरह की कोई सुरक्षा नहीं है हमारी जो गाड़ी है वो बुलिट प्रूफ नहीं है जबकि जो हमारे कमांडर हैं उनकी गाड़ी आगे चल रही है वो पूरी तरह से बुलिट प्रूफ है उस विडियो में वो जवान ये कह रहे थे कि क्या हमारे जान की कोई कीमत नहीं वो जवान ये भी कह रहे थे कि हम पर अगर कोई हमला करेगा आरडी एक्स के जरीए या लैंड माइन बारूदी सुरंग के जरीए तो उन्हें जवाब देने का हमें मौका भी नहीं मिलेगा और ऐसा नहीं कि पुलवामा के बाद हमारे जवानों पर हमला नहीं हुआ इतिहास ने बार बार खुद को दोराया है हाँ एक और चीज़ बार बार खुद को दोराती रही है भारती जन्ता पार्टी ने बहुत ही मिरलजटा से हमारे शहीदों की शहादत पर वोट्स हासल किये हैं उनकी एक हिती बदस्तूर जारी है और वो अब नए स्वरूप अख्तियार कर रही है अब उन्होंने एक तरह से इस देश की डिफॉल्ट सेटिंग बना दिया है यानि कि इस देश की स्वाभाविक नाचुरल सोच का इस्सा बना दिया है कि जो भी सरकार से सवाल करेगा वो दरसल देश के सेनिकों की तोहीन कर रहा है उनकी बेश्जती कर रहा है भारती जन्ता पार्टी की ये उपलब्दी है मगर तीन साल गुजरने को आगए आज भी उन सवालों का कोई जवाब नहीं है खेर मेरा तो फर्ज है दोस्तों वो मुद्दे लाना है जिसका सीधा तालुक आपके साथ है दुख की बात ये है कि जब मैं मुद्दे उठाता हूँ तो मैं देखता हूँ अकसर की कॉमें सेक्शन में कुछ नफरती चिंटू, कुछ अंदभक्त उन्हें इस पर भी प्रॉब्लम है मगर मैं आपको दोश नहीं देता दोस्तों आप लोग दरसल उस प्रचार तंत्र का शिकार हैं जो पूरी तरह से आपको सम्मोहित कर चुका है अब आपको लगता है कि हम सवाल करें भी तो क्या करें और कैसे करें आपकी हालत वो हो गई है मगर जैसे मैंने कहा ना, मैं सवाल उठाते रहूंगा नमस्कार झाल